देश की महिलाओं को कानूनी सामाजिक और राजनितिक अधिकार दिलाने के लिए भारत की पहली एक मात All India Women United Party बनाई गई है यह पार्टी भारत के सविधान के अनुसार औरतों को बराबरी का अधिकार दिलाने के लिए अग्रसर है यह बात पार्टी के अधिक्षी नसीम बानो ने चंडीगर में प्रेस वारता में कही इस चीज़ को फिर हमने सोचा कि बेटर यह है कि हम अभी इस चीज़ को उस नजर से ना ले क्योंकि हमारी जो महलाएं अवेरनेस करके आगे आ गई यह हमारे लिए बहुत बड़ा मसला है लेकिन सबसे बड़ी दुखत बात यह है कि जो हमारी मजूदा सरकार ने जो हमारे साथ या पब्लिक पूरे अवाम और जनता के साथ जो किया है ये साफ इस से यही लगता है कि भई ये ब्लैक मनी का इश्यू नहीं था जो है पूरा पालिटिकल स्टन्ट था ये अज़ पैसे ब्लैक मनी ए करके जब ब्लैक मनी जंदा के लिए है और फैसे नहीं कर पारी है तो ये इतने खर्च पार्टिया कहाँ से कौन से बैंक से पैसे निकाल गए ये लाकों रुपे खर्च कर रहा ही तो इसकी जानकरी हमें चाहिए क्योंकि ये चाहते थे कि भी जितने भी नई पार्टिया हैं वो खर्च करेंगे आगे आएंगे कि क्योंकि ये हर तरह से इनकी जो पंजाब का सीन है जो ड्रग्स में जो यूवक और महिलाएं भी घिरी और बहुत सारी ऐसे मसले हैं यूपी का भी है चाहिए वो दिल्ली का भी है तो ये इस तरीके से ये मसलाओं को दबाने के चकर में इन्होंने जन्ता को गुमरा करके और ये जो स्टंट जो किया है ये सिर्फ पॉलिटिकल स्टंट है और ये सिर्फ वोटिंग स्टंट है य तो हम क्योंकि इसलिए कि हमारी जो महिलाएं मदान में उतरी हैं जो आई हैं तो इसके वज़े से ये पता चला है कि नहीं मुद्दा कुछ और है, हकीकत कुछ और है। विरोध तो बिल्कुल जरूर करेंगे क्योंकि ये तो बहुत गलत मेसेज जो पबलिक को गुमरा करके करने के लिए गये हैं तो विरोध तो करेंगे, विरोध हमारा उस तरीके का नहीं होगा कि हम आंदोलवन निकाले ये करें, हमारा जो विरोध का तरीका हो आप लोगों के जरीए होगा और रही माचल की बात है बिलकुल पूरे सीटों पे हम महिलाओं को उतारेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि महिलाओं में अवेर हो वो अपनी हाग भागीदारी और हगदारी के लिए लड़ें और लड़ने से ही उनका हक मिलेगा नहीं तो ऐसे हम भागते दौरते रहे जाएंगे और हम गिंती जो आज हमारी 10% है तो वह 0% में कुछ दिन में नजर आए